अगर अपने अपने पार्टनर को चीट करती हुए रंग यहाथ पकड़ लिया तो आप क्या करोगे एसा ही कुछ आज के हमारी मूवी में होता है आज के हमारी मूवी का नाम Adult Errors 2015 की एक thriller मूवी है एक true story पर भी based है इसके last में भी एक बड़ा सा twist है मूवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है पर last की twist की वज़े से एक movie वर्थीट है तो इस वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से बेले मैं आप सबसे request करना चाता हूँ अगर आप कोई वीडियो अचा रगता है तो प्लीज कमेंट और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत support मिलता है अब बीना किसी देरी के movie को explain करना स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारा main character जिसका नाम है Samuel इसे हम देख सकते है या अपनी wife Ashley के साथ बात कर रहा है आज इनकी anniversary है एक अच्छे से hotel में हो जाने वाली थे अच्छानक से Samuel की boss ने उसे बताया कि उसे extra shift करने पड़ेगी इसी वज़े से इनका सब plan चोपट हो गया फिर होगी अगर तुम तब भी सोई होई नहीं होगी तो फिर हम anniversary celebrate करेंगे इसके बाद Sammy को हम काम पर देखते हैं काम पर उसके एक core character है जिसका नाम है Lola लोला को उसका boss हमेचा उसके office में ही रखता है Samuel लोला से कहता है कि शायद वो तुमें पसंद करता है इसलिए इस सब वो कर रहा है Samuel ने फिर एक florist को call लगया अपनी wife के लिए beautiful flowers भेजने वाला है लोला इस सब सुन रही थी तो उसे बहुत beautiful लगता है अब मैं आपको जो भी सब बाते बता रहा हूँ ये movie के end के लिए बहुत important है जो आप ठीक से याद रखेगा Samuel एक super shop में helper है यहाँ पर एक flight attendant थी जिससे वो कुछ buy करने के लिए help करता है वो जब घर आ रहा था तो एक गाड़ी ने उसे cut मारा इस गाड़ी के number plate पर flash लिखा हुआ है वो घर पोचा और generally इस time पर उसकी wife घर पर नहीं होती है उसने जो भी सब gifts लाए थे ये सब उसने घर में उसे surprise करने के लिए रख दिये वो relax कर रहा था तब उसने notice किया कि उसकी wife का purse तो यही है उसने फिर आशली को call लगया तो call की ring उसे उपर से आ रही थी वो देखने के लिए जब उपर जाता है तो उसे दिखता है कि उसकी wife किसी और के साथ intimate हो रही है वो बहुत disturb हो जाता है डारेक्ली उसने घर में जो गंस रखी थी यह उठा लेता है उसे फोट आता है कि उपर जाकर इन दोनों को मार डाले पर ऐसा हो नहीं करता अपना गुसा शान्त करने के लिए थोड़ी सी ओड्रिंक लेता है जब आशली सैम्यूल को नोटिस करती है तो वो और उसका लवर यह दोनों बहुत डर जाते है सैम्यूल के हाथ में गन है तो उन दोनों को यही रुकने के लिए खेता है जिस आदमी के साथ वो इंटिमेट हो रही थी उसका नाम डेमियन है डेमियन कहता है कि यहाँ जो भी हुआ यह बहुत गलत हुआ है पर तुम्हें वाइलेंस करने की कोई भी ज़रुवत नहीं है सैम्यूल नहीं मानता और यह बेटने के लिए गयता है वो एशली से कहता है तुमने तो मेरा दिल तोड़ दिया मैं तुमारे लिए सब कुछ करता हूँ तुमसे बहुत प्यार करता हूँ गंटों ता काम करता हूँ फिर भी मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ मुझे अब कुछ आंसर्स चाहिए वो क्लॉक में टाइम लगाता है जब तक एक लॉक टिक कर रही है तब तब तुम सही हो अगर एक लॉक बन पड़ गे और मेरे questions के answer मुझे नहीं मिले तो तुम दोनों को मार डालूँगा डेमियन से पूछता है कब से तुम मेरी wife के साथ हो डेमियन कहता है कि 6 weeks सैमयल बोलता है 6 weeks से तुम मेरी wife के साथ intimate हो रहे हो डेमियन कहता है कि ऐसा नहीं है हम एक दो बार ही एक दूसरे से मिले है Samuel गुस्ता हो जाता है तुम मेरे घर में मेरे वाइफ के साथ सो रहे थे उसे पूछता है कि तुम मिले कैसे थे Damien कहता है कि हम ओनलाइन मिले थे Ashley रो रही है उसे बहुत ही बुरा लग रहा है Samuel को इस सब पता चल गया बात कर रही हो और वो एक्च्वल में Damien से बात कर रही थे Samuel फिर नोटिस करता है कि Damien के हाथ में एक रिंग है उसे बुछता है या तुम मैरेड हो Damien कहता है कि हाँ वो बुछता है कि क्या तुम्हें बच्चे है Damien कहता है कि मुझे एक लड़का है और उसे अब बेटी होने वाली है Samuel कहता है कि अब मैरेड होना कुछ ज़्यादा मैटर नहीं करता रैट तुम दोनों में बात आगे कैसी बड़ी Damien कहता है हम दोना इक दूसरे से चाट करते थे वो एक दूसरे को जान गए और इसके बाद उनका अफेर स्टार्ट हो गया Samuel Damien से बुझता है मेरी वाइफ के साथ होकर तुम्हें कैसा लगा वो इस पर आंसर नहीं करता अब Samuel चाहता है कि Ashley और Damien ये उसके सामने ही इंटिमेट हो Ashley यहती है ये तुम क्या कर रहे हो ये बात हम दोनों की बीच में है हम इसे सुल जा सकते है Samuel मानता नहीं और उसके पास करन है इसी वज़े से Ashley और Damien को उसके सामने इंटिमेट होना पड़ता है Ashley को उसके मोबाइल पर उसके बॉस का कॉल आया ये कॉल Samuel उठाता है और कहता है कि आज Ashley उसके काम पर नहीं आएगी घर पर कुछ प्रॉलम चल रहे है तो यही वो सौट करेगी ये हो जाने के बात Samuel कहता है कि जो situation है ये मैंने एक मूवी में देखी थी एक आदमी टैक्सी में अपने घर तक आता है पर वो रॉब मिल्डिंग में पहुच जाता है यहाँ पर विंडो में अपनी वाइफ को देख सकता था मूवी में वो आदमी कहे रहा था कि वो किस तरह से अपनी वाइफ को मारेगा Samuel कहता है कि मुझे भी अब वैसे ही लग रहा है मैंने मेरी लाइफ में किसी भी औरत को हर्ट नहीं किया है मुझे बिलिव नहीं होता कि मैं ऐसा भी कुछ कर सकता हूँ पर इस सिचुएशन में तुम दोनों ने मुझे डाल दिया है और मुझे पता नहीं है कि मैं क्या करूँगा Samuel फरी Damien के बारे में और कुछ जानना जाता है उसका वालेट चेक करता है तो इसमें एक्सपेंसिव क्रेडिट कार्ट से है और अन्यूजवल अमांट आप पैसे भी उसमें है Samuel पुछता है कि तुमने इदने पैसे क्यों लाए है या तुम Ashley को पे कर रहे थे और उसका शक सही था Ashley उसे कहती है कि मैं पैसो के लिए नहीं कर रहे थी पर आज मुझे पैसो की जरूरत थी Samuel पुछता है कि तुमने पैसो की क्यों जरूरत है तुम्हीं जो भी चाहिए होता है या सब में प्रोवाइड करता हूँ Ashley कहती है तुम्हें मैं गिटार गिफ्ट करने वाली थी हमेशा हमारे पास पैसो का प्रॉलम होता है तो इसलिए मैं उससे लोन ले रही थी मेरा ब्लैन था कि मैं उससे पैसे वापस कर दूँगी वो उससे कहती है मैं अभी भी तुमसे ही प्यार करती हूँ Samuel को Damien के बारे में पता जलता है कि वो Air Force में था Samuel को भी Air Force जॉइन करनी थी पर उसका कोई connection नहीं था इसी वज़े से वो करनी पाया Damien कहता है मुझे तुम जोड़ दो मेरे बहुत सारे connection से तुम अभी यंग हो तुम अभी भी pilot बन सकते हो Samuel कहता है इतनी जल्दी तुम यहां से नहीं निकल सकते Samuel Damien से कहता है कि तुम लोग को तो nickname दिये जाते थे तुमारा nickname क्या था Damien कहता है कि मुझे flash बुलाया करते थे वही नाम है जो earlier हमने गाड़ी की number blade पर देखा था Samuel पर पुछता है तुमारी wife का नाम क्या है Damien कहता है कि Jasmine Samuel पुछता है तुमारी wife के साथ तुमें कोई problem है Damien कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है पर वो खुद problematic है अपने mental health को लेकर वो मैंसा struggle करता है Samuel पुछता है कि अगर तुमारी wife को पता चला तो तुम क्या करोगे Damien कहता है कि वो समझ जाएगी पास्टर में भी मुझे बहुत साथ प्रॉलम्स थे उसने मुझे साथ दिया है Damien Samuel को समझाने की कोशिश करता है जो भी है यह problem तुमारे husband wife के बीच में है इसी वज़े से तुमारी wife ने तुम पर cheat किया इसमें मेरा कोई भी role नहीं है तुम दोनों इस वर बात करो और कोई वे निकालो इस तरीखी की चीज़े life में होती रहती है तुम इससे move on कर सकते हो प्लीज मुझे यहां से जाने दो Samuel मानता नहीं Damien कहता है कि एक बार मुझे मार डाल Bible में लिखा है कि तुम्हें किसी से भी revenge नहीं लेना चाहिए अकर तुम revenge लेते चले गए तो कभी भी एक खतम नहीं होगा Samuel कहता है कि यह revenge नहीं है अगर मुझे revenge लेना होता तुम्हारे घर में जाता और तुम्हारे wife के साथ intimate होता पर ऐसा मैं कुछ भी नहीं कर रहा यह जो सब चल रहा है यह justice है Samuel कहता है Bible में यह भी लिखा है किसी के और की wife के साथ intimate नहीं होना है अगर कोई आदमी यह करता है तो इसे death की सजा होने चाहिए मैं जो कर रहा हूँ यही सब God भी चाहता है अब जब भी में मेरी wife को देख रहा हो तो मुझे तुम ही दिखते हो इसके सजा क्या होगी इसकी सजा death ही है डेमियन बोलता है तुम्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हो आजकल सब लोग का पैसो का problem चल रहा है मुझे सिर्फ एक call लगाने दो और शाम तक तुम्हें सब कुछ वैसे मिल जाएंगे Samuel अब भी नहीं मानता डेमियन की पास दो phone है एक phone वो सिर्फ affairs करने के लिए रखता है Samuel जब डेमियन की phone में Ashley का number सर्च करता है तो as a prostitute ही उसने save किया है Samuel अशली से कहता है देखा वो तुम्हें क्या समझता है डेमियन सैमियल से कहता है हम दोनों कोई अलग-अलग नहीं है जब पहली बार तुम भी Ashley से मिले थे तो वो married थी Samuel उस पर गुसा हो जाता है इसे ये किसे बात ही पता चली Samuel कहता है Ashley का husband उसे मारता था ये abusive relationship में थी मैंने उसे बचाया था हम दोनों same नहीं है डेमियन कहता है जो समझना है तुम समझ लो Samuel कहता है मेरे फादर कहा करते थे कि आप लोग को change नहीं कर सकते Ashley ने उस पर cheat किया तो ये बात आप सही निकली है वो बहुत ही hurt है डेमियन से बोचता है तो उन्हें मेरे साथ ऐसा किया क्यों डेमियन भी अब give up कर चुका है वो truth बता देता है वो गहता है क्योंकि मैं कर सकता था मैं powerful हूँ इसलिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ Samuel इस पर और भी चिट जाता है गहता है कि तुम लोग इनके पास बहुत सारे पैसे होते इन्हें लगता है वो कुछ भी कर सकते है हम जैसे वीक लोग का तुम advantage लेते हो एशली और डेमियन यह दोनों एक की CT के है डेमियन उसे समझाता है कि मैं हमेशा से reach नहीं था मैंने भी बहुत struggle किया है Samuel को फिर उसकी cover कर लोला का call आया वो lunge break में बाहर गया था Samuel बहुत time तक वो अपस नहीं है तो वो worry कर रही है Samuel कहता है घर पर कोई problem आ गई है इसलिए वो बात में आएगा अब वो फिर से डेमियन से बात करता है जहता है अब तुम्हारी wife को तुम call लगा उसे सब कुछ बता हो की किस situation में तुम हो देमियन wife को call लगाता है आप से सब कुछ बताता है उसकी wife रोने लगती है बुछती है क्या तुम उससे प्यार करते हो देमियन कहता है कि नहीं या छोड़ देना चाहिए यह phone speaker पर था तो Damien की wife कहती है मुझे तुम से private में बात करनी है Samuel और वो बात करते और इन्होंने कुछ plan बनाया है अब थोड़ी तेर में Damien की wife Jasmine वहाँ आ जाती है Damien को लगता है उसे बचाने के लिए वहाँ आई हुई है पर ऐसा कुछ भी नहीं है उसे punish करने के लिए उसके सामने ही Samuel के साथ intimate होती है जितना hurt Samuel और Jasmine को हुआ था यही hurt वो Damien और Ashley को देखना चाहते है यह उनके सामने intimate होते है और इसके बाद Jasmine वहाँ से चली जाती है जाते जाते कहती है कि तुम इसके साथ कुछ भी करो मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता Samuel अब Ashley से कहता है क्या आप कैसा लग रहा है Ashley रोने लगती है कहती है मैं सिर्फ तुम से प्यार करती हूँ मैं सिर्फ उसके साथ intimate हो रही थी इसका कुछ भी मिनिंग नहीं था Ashley कहती है कि मुझे problem है मैं कभी भी किसी के साथ faithful नहीं थी मैं तुम से बहुत प्यार करती हूँ और इस relationship को सुधारने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ Samuel फिर कहता है एक revolver लो और Damien को मार डालो तुमने अगर उसे मार दिया तो सब को सही हो जाएगा हम पुलिस को कहेंगे कि हमारे घर में वो घुस आया था self protection के लिए तुमने उसे मार डाला हमारे पास backyard भी है वहाँ भी हम उसे गार सकते है Ashley फिर जादा कोई सोचती नहीं और Damien पर गन लगाती है वो उसे मार ही डालने वाली थी पर Samuel उसे गन ले लेता है Samuel Damien से कहता है कि देखा यहां क्या चल रहा है Ashley फिर खुद को explain करती है यह थी है जब मैं छोटी थी तो मेरे फादर एक बहुत इकटी आदमी थे वो hard working थे पर उन्हें कभी भी promotion नहीं मिलता था वो इस चीज से frustrated होने लग गए थे एक बार उन्हें काम था तो उनके बॉस मुझे स्कूल में लेनी के लिए आये स्कूल से घर जाते वक्त एक long ride थी तो वहां में सो गई जब मेरी आख खुली तो मेरे फादर के बॉस मुझे touch कर रहे थे उसके बाद मेरे फादर का promotion हो गया एसा चलता ही रहा मैंने मेरे फादर को कहा पर उन्होंने मुझे जुटी कहा वो कहते थे यह जब तक मेरे बॉस खुश है तब तक सब सही है एशली अपने फादर से पैर करती थी और उन्हें खुश देखना जाती थी कर बुरा लगता है वहता है कि हम सब लोग rotten है हम एसे कोई भी सही नहीं है और वो कहता है कि हम सब ने गलतिया किये अब हम God पर छोड़ देंगे कि हमारे साथ क्या होगा वो एक गोली लेता है और revolver में डालता है इसमें six rounds है और केक करकर सैमें गोली चलाने वाला है अब किस पर गोली चलेगी एक किसी कोई पता नहीं है हमें सिर्फ गोली चलने का आवाज आता है वा स्क्रीन डार्क होती है इसके बाद हम देखते है कि सैमें की cover कर लोला उसके घर पर उसे देखने के लिए आती है दोर कोई भी खोलता नहीं तो बाहर से ही चली जाती है या उसने सैमेंल की drug notice की थी उसे पता चला कि सैमेंल घर पर ही है इसके बाद घर में हम देखते हैं कि सैमेंल एशली के साथ है और नीचे डेमियन की body पड़ी हुई है उसने फिर backyard में डेमियन की body guard दिये एशली उसके साथ थी और यह सब देख रही थी अगले second में उसे realize हुआ कि एशली उसके साथ नहीं है एशली का scar भी हम इस backyard में देख सकते हैं यानि कि उसने जो bodies guard है इसमें एशली और डेमियन यह दोनों थे हैं मुवी के फिर्स में ही जब उसने सोचा था कि एशली और डेमियन को मार डाले तभी उसने उन दोनों को मार डाला था नीचा आकर वो बैठ गया और सब चीजे imagine करने लग गया एशली ने ऐसा उसके साथ क्यों किया इसका कुछ rationalization चाहता था मुवी के फिर्स में हमने देखा है कि Samuel एक flight attendant को उसकी purchase करने में help करता है उसने डेमियन को यही profession दे दिया डेमियन का nickname उसने flash दिया यह उसी गाड़ी के number plate पर लिखा था जिसने उसे cut किया था अपनी स्टोरी में एशली ने अपने फादर का बॉस का नाम लिया था Samuel के बॉस का नाम भी वही है Samuel का बॉस भी उसके friend लोला के साथ intimate होना चाहता है वही स्टोरी उसने एशली के character को भी लगा दिया उसने डेमियन और एशली को मार डाला मुवी में हमने देखा कि लोला ने notice किया है कि Samuel घर पर ही था सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल नोटिवेशन आइकों दबने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक निवी के साथ तब तक ले थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये